राजनिती के महान जानकार अचारे चाड़की एक चतूर कुटन तग्य प्रेकांडर स्थास्त्री के रूप में बिश्यो प्रेख्यात हैं उन्होंने दैनिक जीवन में कारे बिभार और आचरण से जुड़े कुछ महत्पुन नियम बताए हैं जो आज भी बेहत प्रासंगे चाड़क के नीती में जीवन से जुड़े अहम विश्यों की तरफ ध्यान दिलाया गया है साथ है इसमें मित्रभेत से लेकर दुश्मन तक के पहचान के बारे में बे महत्पुन बाते बताए गई है उन्होंने अपने गहन अध्यान चिंतन और जीवन के अनुभावों से अरजित अमुल ग्यान को निश्वात भाव से लोगों को कल्यार के उद्यस्ते से अभिव्यक्त किया है आप भी जानी आ अचारे चाड़क के कुछ ऐसी खास नीतियां ग्यान से ही मिलेगी मुक्ति अचारे चाड़क के कैनुशार हाथों की सोभा दान देने से है इसी तरह चंदन का लेप लगाने से नहीं जल से नहाने से निर्मलता आती है ऐसे ही एक व्यक्ति भोजन खिलाने से नहीं समान देने से संतुष होता है और मुक्ति खुद को सजाने से नहीं आध्यात्मिक ज्यान को जगाने से होती है आप इससे आपको दूख होगा चाड़क के नितिक अनुशार मुर्खों से सदा दूरी बना कर रखो अगर उनसे बात चीद करनी पड़े तो थोड़ा शावधान रहना चाहिए क्योंकि वो अपनी हर बात को अपने तरब से गलत सीद करने का प्रयास करेंगे इससे आपको दूख होगा ऐसे ब्यक्ति बरबाद होता है चड़के नितिक अनुशार अपनों से अपमानित हुआ ब्यक्तिया जिस ब्यक्ति पर कर्ज हो और जो ब्यक्ति दूस्त राजा की सेवा कर रहा हो ऐसे ब्यक्ति का सरेर बिना किसी आग के ही जनने लगता है वो बरबादी की ओर बढ़ने लगता है तब ही बढ़ेगा मान शमान अचारे चाड़के के अनुसार हर जगा अच्छे और सच्छे लोग नहीं मिलते हैं वो आगे कहते हैं कि एक बुद्धिमान पिता वहीं है जो अपने बच्चों को अच्छी और सच्छी सिक्षा देता है और उन्हें गुड़ी बनने के लिए प्रेरित करता रहता है क्योंकि पिता इस बात को जानता है कि संतान अगर ग्यानी और नीती में निपूर होगी तो उस शमाज में कूल में उनका जुमान शमान है वो बढ़ता नजर आएगा कुछ अच्छे कारे ज़रूर करे चालके निती के नुशार ब्यक्ति को हर दिन कुछ ने कुछ अच्छे कारे आवश्य करने चाहिए इसके लिए ओपरते दिन निया मनुशार कुछ श्लोक या फिर कोई नया अक्छर का ग्यान शीख सकता है या फिर उसे कोई अभ्यास या दान आधी कारिक करने चाहिए निजरूम से अमेजिन वर्ल्ड की रिपोर्ट